आप माने या ना माने लेकिन ब्रमान में कुछ उर्जाय ऐसी होती हैं जो आपसे संपक करने के कोशिस करती हैं ये वो उर्जाय सक्तिया हैं जिनके आधार पर आप ये जान सकते हैं कि आने वाला समय आपके लिए अच्छा होगा या भुईरा ये सक्तिया आपको साबधान करने की भी कोशिश करती है लेकिन वे कौन लोग है जिने ये सक्तिया अपने होने का एहसास करवाने की कोशिश करती है या उनसे संपक करने की कोशिश करती है ब्रमान की ये विशिष्ट उर्जाय जिनसे संपक करना चाती है उन्हें कुछ खास संकेत मिलते हैं और अगर वैव वैक्ति इन संकेतों को नजर अंदाज करता है तो वो अपने जीवन में ज़्यादा आगे नहीं बढ़ पाता तो चली जानते हैं उन संकेतों के बारे में अगर आपके जीवन में बाधाय अचानक बढ़ने लगी है आपको समझी नहीं आ रहा कि रास्ता कहां बंद हो गया है तो समझ लिजिए इस्वर या ब्रह्मान की वो सकती आप से संपक साधने की कोशिस कर रही है अध्यात्म और दियान की सर्ण में जाकर ही आप उनकी द्वारा दी जाने वाली जानकारी को ग्रैंड कर सकते हैं कभी कबार हम एकी रास्तों को चुनने और उस पर चलने के लिए बाध्य हो जाते हैं हम चाते हुए भी एकी दिशा की और बहते चले जाते हैं यह भी ब्रह्मान्य उर्जय द्वारा आपको दिया जाने वाला एक तरह का संकेती ही है ताकि आप अपने जीवन के उधिश्यों को समझे और सही रास्ते पर चलते रहें। इस दुनिया में संयोंग जैसा कुछ नहीं है जो भी होता है उसके पीछे कोई न कोई काण अवस्य मोजूद होता है। कभी कबार हम किसी यात्रा पर जाने के तैयारी करने के बावजूद भी उस यात्रा पर फाइनल आगे बढ़ने का मन नहीं बना पाते। हम अपना प्रोग्राम कैंसल कर देते हैं अचानक पता चलता है जिस जगह हमने जाना था वहां कोई दुगटना हो गई और अगर हम जाते तो हम भी उसका शिकार हो सकते थे। यह एक उधान सयों का नहीं है इसके पीछे उन सक्तियों का कमाल है जिसने आपके मस्तिस्क में गूमने के प्लान को कैंसल करने के लिए बाद्या किया। क्या आपको भी कभी कभार आठपटा सा महसूस होता है आप कहीं भी सांती से नहीं बैठ पाते आपके मस्तिस्क में विचार चलते रहते हैं आप खुश होते हुए भी खुश नहीं है कुछ ऐसा है जो आपको बहुत परसान कर रहा है अगर हाँ तो समझ जाईए ब्रह्मान की सक्तिया आपको खुश से जोडने का प्रेतन कर रही है कभी कभार हमारे सपने में हमारा असल जीवन फिल्म की तरह चलता है फ़रक बस इतना होता है कि सपने में हम वही देखते हैं जो हम वाकी देखना या सुनना चाहते हैं अगर यह सब आपके साथ भी होता है तो समझ लीजिए कुछ विशेश सक्तिया आपसे संपक्सादने की कोशिश कर रही है अगर आपको भी ऐसे कुछ संकित मिल रहे हैं तो उन्हें नजरंदार ना करे ऐसे ही और भी अद्बू जानकारी के लिए ग्यान सिटी को सबस्क्राइब कर लीजिए और बेल आइकन भी दबा दीजिए ताकि कोई भी नई वीडियो आपसे शूट न जाए वीडियो पसल आई हो तो लाइक और सेर कीजिए फिर मिलता हूँ एक नई वीडियो के साथ नमस्कार